Hello everyone, Shri Bhagwandas Todi महाविद्यालय के यूट्यूब चैनल पर <clears throat> आपका स्वागत है। आज की जो क्लास है अपनी, उस क्लास के अंदर हम स्टडी करने जा रहे हैं पाइला के बारे में, जो कि गैस्ट्रोपोडा का सदस्य है, एप्पल स्नेल जिसको हम कहते हैं पाइला। और आज हम इसमें बात करेंगे इसके Digestive system की। एप्पल स्नेल के नाम से इसको जाना जाता है और ये फ्रेश वाटर एनिमल कहलाता है। जब इसका हम क्लासिफिकेशन करते हैं तो इसको मोलस्का में शामिल किया जाता है। फाइलम है इसका मोलस्का, और <clears throat> Mollusca में वो एनिमल शामिल हैं जिनकी सॉफ्ट बॉडी पाई जाती है। सॉफ्ट बॉडी के लिए हम ये कहेंगे कि ये एक ऐसा एनिमल है जिसके अंदर एक्सोस्केलेटन पाया जाता है और बाह्य कवच पाया जाता है। इनका शरीर जो है वो बहुत ही मुलायम और सॉफ्ट नेचर का होता है। क्लास है इसकी <clears throat> Gastropoda. India में इसकी जो है लगभग आठ अलग-अलग तरीके की स्पीसीज देखने को मिलती हैं और ये ज़्यादातर जो किनारे होते हैं, सैंडी जो एरिया होता है, वहाँ पर ये देखने को मिलते हैं। और इसकी जो नेचर है खासकर पाइला की, वो अडेप्टिव नेचर है। ये एक्वेटिक नेचर में भी रहता है और टेरेस्ट्रियल इन्वायरमेंट के अंदर भी ये देखा जा सकता है। तो हम इसको ये कहेंगे कि ये aquatic plus terrestrial habitat show करता है। दोनों प्रकार के आवास में ये जीवन यापन कर सकता है। सब क्लास है इसकी प्रोसोब्रिंकिया, सब क्लास प्रोसोब्रिंकिया, ठीक है। और ऑर्डर है इसका मीजोगैस्ट्रोपोडा, ठीक है, और जीनस पाइला, और जिस स्पीसीज के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं वो पाइला ग्लोबोसा के नाम से जानी जाती है। ठीक है, तो ये जो एनिमल है इसके अंदर जो एक्सोस्केलेटन है वो बॉडी हॉर्न के रूप में मौजूद होता है, मतलब यहाँ पर इसमें चक्र पाए जाते हैं। जैसे आप देखेंगे इस जंतु के अंदर ये फुट वाला सिरा जो है और इस फुट वाले सिरे के ऊपर की तरफ इस तरीके से इसके शरीर में ऐंठन पाई जाती है। ठीक है, इस ऐंठन के कारण ये हॉर्न डेवलप होते हैं, पेनल्टीमेट टाइप के इनको हॉर्न कहते हैं, चक्र कहते हैं। और ये जो कोइलिंग है, इसी कोइलिंग और इसकी जो स्ट्रक्चर है इसी के बेसिस पर इसको हम क्या कहते हैं, एप्पल स्नेल का नाम देते हैं। ये इसके अंदर यहाँ पर फुट वाला क्षेत्र होता है जहाँ से इसके जो हेड वाला सिरा है और फुट वाला सिरा है वो बाहर निकलता है, जो कि इसमें मूवमेंट के लिए और भोजन ग्रहण करने के लिए उत्तरदायी है। ठीक है, आगे हम इसमें चलते हैं कि जैसे कि अपना टॉपिक हमने लिया है कि इसका Digestive system हम पढ़ेंगे, तो इसका Digestive system किस रूप में पाया जाता है उसको हम डायग्राम की सहायता से समझने का प्रयास करते हैं। Digestive system, ये इसमें बक्कल मांस वाला क्षेत्र है। इसके Digestive system में क्या-क्या चीज़ें शामिल हैं? बक्कल केविटी, इसोफेगस, स्टोमक, इंटेस्टाइन और रेक्टम। क्योंकि इसका जो Digestive system है वो फोरगट, मिडगट और हाइंडगट में विभाजित होता है। और इसके इस Digestive system में जो शामिल हैं वो है डाइजेस्टिव ये पार्ट्स, ठीक है, जिसको हम कहते हैं एलिमेंट्री कैनाल। एलिमेंट्री कैनाल के ये सारे भाग हैं, ठीक है, प्लस दूसरा इसका सिरा है जिसमें शामिल है डाइजेस्टिव ग्लैंड्स, जिसमें इसोफेजियल ग्लैंड शामिल हैं, और हेपेटोपेंक्रियास शामिल है। ठीक है, तो यह है इसका बक्कल पार्ट, जिसको हम बक्कल मास के नाम से जानते हैं। ये काफ़ी बड़ा क्षेत्र होता है और इस बक्कल मास वाले क्षेत्र के अंदर ये मस्कुलर होता है, मस्कुलर इसका पार्ट है। ये मसल्स यहाँ वेल डेवलप होती हैं, जिसमें आप देखेंगे कि इसमें इंटीरियर मसल्स के रूप में यहाँ पर एक मसल्स का गुच्छा यहाँ पर आप देख सकते हैं। जिनको हम मीडियन डोर्सल मसल्स के नाम से जानते हैं। मीडियन डोर्सल मसल, ठीक है। ये जो मीडियन डोर्सल मसल हैं, इनके साइड में भी, लेटरल साइड में जो एंटीरियर और पोस्टीरियर मसल्स भी यहाँ पर मौजूद होती हैं, और वो किस तरीके से पाई जाती हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर। ये इसमें लेटरल पोजीशन में रहती हैं ये मसल्स। मतलब यहाँ पर क्या है, मसल्स का एक गुच्छा मौजूद होता है, ठीक है। और ये हैं एंटीरियर डोर्सल मसल्स, इनको हम कहेंगे ये एंटीरियर पोजीशन में है और डोर्सल मसल्स के पास है, ठीक है। यहीं पर आप देखेंगे कि इस तरीके से क्रॉस लिंक्ड मसल्स का गुच्छा यहाँ पर मौजूद रहता है। और ये जानी जाती हैं पोस्टीरियर डोर्सो लेटरल मसल्स, ठीक है। यहाँ पर तीन प्रकार की मसल्स हैं। मीडियन डोर्सल जो कि एकदम मध्यवर्ती सिरे पर मौजूद होती हैं, और उसके बाद में है यहाँ पर एंटीरो या एंटीरियर डोर्सल मसल्स जो कि मीडियन डोर्सल के साइड में मौजूद होती हैं, और उसके नीचे की तरफ है पोस्टीरियर डोर्सोलेटरल मसल्स जो कि <clears throat> एंटीरियर डोर्सल मसल्स के साइड में व्यवस्थित होती हैं। इन सभी मसल्स का क्या कार्य है? इनका मूल कार्य है बक्कल कैविटी को मस्कुलर बनाए रखना, क्योंकि ये जो जंतु है इस जंतु के अंदर जो माउथ पार्ट है वो स्पेसिफिक नेचर का होता है। यहाँ पर जो मस्कुलर एक्टिविटी है, इस मस्कुलर एक्टिविटी के कारण भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ा जाता है और ये पीसा जाता है एक तरीके से, ठीक है। तो ये जो भी भोजन ग्रहण करता है, अब भोजन के रूप में ये देखो क्या-क्या चीज़ें ग्रहण करता है। ये मांसलोद्भिद जो पौधे हैं, पादप हैं, जिसमें शामिल हैं आपके पिस्टिया, वेलिसनेरिया आदि को ये भोजन के रूप में ग्रहण करता है। मतलब ये गूदेदार जो प्लांट होते हैं, गूदेदार जो प्लांट होते हैं, प्लांट लीव्स को ये भोजन के रूप में ग्रहण करता है, ठीक है। अब ये जो पूरा पार्ट है ये एक कैविटी के रूप में काम करती है, जिसको हम बक्कल मांस के नाम से जानते हैं। ये जो बक्कल मांस है इनके अंदर इस तरीके से व्यवस्थित स्ट्रक्चर मौजूद होती हैं, जिनको हम बक्कल गैंग्लिया के नाम से जानते हैं। सेंसरी इनकी नेचर है, इनको हम कहते हैं बक्कल गैंग्लिया। नेचर क्या है इनकी? ये हैं सेंसरी पार्ट्स हैं जो भोजन की प्रकृति को पहचानने में हेल्प करते हैं, ठीक है। ये जो बक्कल मांस है इसके नीचे की तरफ पाउच लाइक स्ट्रक्चर मौजूद होती है, जो कि इसोफेगस के दोनों तरफ पाई जा रही हैं। ये है रेडुलर शीथ, रेडुलर शीथ। इस रेडुलर शीथ के दोनों तरफ पाउच लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पर मौजूद हैं और ये जो पाउच लाइक स्ट्रक्चर है यहाँ पर, इसको हम कहते हैं इसोफेजियल पाउच। इसोफेजियल पाउच जो है भोजन की प्रकृति के आधार पर ये एंजाइम का सिक्रेशन करने में रोल प्ले करती है। इसोफेजियल पाउच ये क्या है, एक तरीके से डाइजेस्टिव ग्लैंड के रूप में, डाइजेस्टिव ग्लैंड के रूप में कार्य करती है और पाचक एंजाइम का स्रावण यहाँ से करवाया जाता है, जिससे कि भोजन को छोटे टुकड़ों में और इसको डाइजेस्टिव, डाइजेस्टिव फॉर्म में बदल दिया जाए। ठीक है, यहाँ पर है ये इसोफेगस जो कि पतली तथा लंबी नलिका है, इसोफेजियल ट्यूब या इसोफेगस जिसको हम कहेंगे, ये लंबी नलिका है और इस नलिका के ऊपर की तरफ यहाँ पर व्यवस्थित है रेडुलर सेक शीथ, सॉरी। तो ये जो रेडुलर शीथ है ये क्या काम करती है, ये <clears throat> आरी नुमा भाग होता है, आरी के रूप में ये काम करती है। ठीक है, चेन सा एक्शन जिसको हम बोलते हैं। हक्सले नाम के एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने ये बताया, हक्सले ने ये बताया कि जो रेडुला है वो चेन सा एक्शन या मूवमेंट के रूप में वर्क करती है, मतलब आरी के रूप में ये कार्य करती है कि जब ये मांसलोद्भिद भोजन या मांसलोद्भिद जो पौधे हैं उनके पत्तियों को जब ये भोजन के रूप में ग्रहण करता है तो उनको ये तोड़ने में हेल्प करती है। ठीक है, वो किस तरीके से काम करती हैं उसको हम अभी रेडुलर शेक और इसका जो ओडेंटोफोर वाला जो सिस्टम है उसको हम पढ़ेंगे। आगे हम इसमें चलते हैं। जो इसोफेगस है वो आगे चल कर के एक थैलेनुमा संरचना में कन्वर्ट हो जाती है और ये जो थैलेनुमा संरचना है ये क्या कहलाती है, स्टोमक के रूप में जानी जा रही है। इसके यहाँ पर दो पार्ट हैं, एक ट्यूबुलर है और दूसरा सेक लाइक स्ट्रक्चर है। और फिर आगे बढ़ जाती है ये स्टोमक का आगे का पार्ट जो कि इंटेस्टाइन के रूप में मौजूद होता है। तो ये जो सेक लाइक स्ट्रक्चर है ये क्या कहलाती है, स्टोमक। और इस स्टोमक के चारों तरफ मौजूद जो ग्रंथिनुमा संरचना है जो कि हेपेटोपेंक्रियाज के रूप में काम कर रही है, ये भी क्या करती है, श्रावण में अपना रोल प्ले करती है। और स्टोमक के यहाँ पर दोनों पार्ट मौजूद होते हैं, कार्डियक और पाइलोरिक। इसका जो ये स्टोमक है वो और जंतुओं की तुलना में डाइजेशन में ज़्यादा रोल प्ले करता है। हम ये कहेंगे कि जैसे यहाँ पर आरीनुमा जो भाग है वो केवल उन पत्तियों को तोड़ने में हेल्प कर रहा है, बाकी कंप्लीट जो डाइजेशन है वो यहाँ पर कार्डियक और पाइलोरिक जो क्षेत्र हैं स्टोमक के उनके अंदर ये करवा दिया जाता है। और जैसे ही ये हो जाता है इसके चारों तरफ, क्योंकि इसका जो क्षेत्र है अलग-अलग रूपों में इस तरीके से शीथ लाइक या सेक लाइक स्ट्रक्चर में ये कन्वर्ट रहता है, छोटे-छोटे थैलेनुमा इसमें भाग रहते हैं, अलग-अलग क्षेत्रों में बटे रहते हैं, जो कि कार्डियक, पाइलोरिक, सिक्रेटरी, रीऑब्जर्वेशन का जो काम है वो यहाँ पर करवाया जा रहा है। तो हेपेटोपेंक्रियाज यहाँ पर क्या करती है, जो आवश्यक डाइजेस्टिव एंजाइम है उनका ये स्रावण करती है। फिर उसके बाद में जैसे ही इसका डाइजेशन हो जाता है, भोज्य पदार्थ जो है उनका डाइजेशन हो जाता है, उसे आगे फिर इंटेस्टाइन में शिफ्ट करवा दिया जाता है। तो इसकी जो इंटेस्टाइन है ये भी क्या होती है, लंबी और कुंडलित संरचना के रूप में है। इस तरीके से ये कुंडलन बनाए रखती है और एक बड़ा कुंडलन ये बना करके रेक्टम का फॉर्मेशन कर लेती है।
इस तरीके से इसमें कुंडलन यहाँ पर मौजूद रहते हैं और इन कुंडलन के फलस्वरूप ये इंटेस्टाइनल कोयल का फॉर्मेशन करते हैं। यहाँ पर ये वाला पार्ट जो है इसका इंटेस्टाइनल कोयल का निर्माण करता है। ये वाला क्षेत्र रेक्टम के रूप में और एनस के रूप में जाना जाता है, आइडेंटिफाई रहता है। ठीक है, तो यह है इसकी एलिमेंट्री कैनाल। इस एलिमेंट्री कैनाल में जो इसका रेडुला वाला पार्ट है उसकी स्टडी हम अलग डायग्राम के माध्यम से करते हैं, जिसमें हम जानने का प्रयास करेंगे कि इसका जो रेडुला है वो किस तरीके से व्यवस्थित रहता है और कैसे कार्य करता है। अगर आप रेडुला के अंदर देखेंगे तो रेडुला इस तरीके की संरचना है जिसमें पंक्तिबद्ध संरचना के रूप में ये रेडुलर फ्लैप है जो कि रेडुला को व्यवस्थित रखते हैं, रेडुलर फ्लैप। और इस रेडुलर फ्लैप के अंदर पंक्तिबद्ध संरचना के रूप में यहाँ पर इसमें इसके दांत या फिर जबड़े मौजूद रहते हैं, जिनमें बीच वाला जो दांत है वो मीडियन रेकिडियन कहलाता है, बाकी साइड के लेटरल और इनर और आउटर मार्जिनल के रूप में जाने जाते हैं। आप इसमें देखेंगे कि देखो ये किस तरीके से व्यवस्थित होते हैं। बीच में ये मीडियन रेकिडियन मौजूद है, फिर साइड में ये इस तरीके से व्यवस्थित रहते हैं। ये कठोर संरचनाएं हैं जो कि भोजन को काटने के लिए उत्तरदायी है।
लंबी संरचना है ये। आप जब इसका डायग्राम बनाएं तो ये आपको ज़रूर ड्रॉ करना है उसमें, ठीक है। तो ये है कंप्लीट रूप से मौजूद रेडुला, जो चेन सा एक्शन या चेन सा मूवमेंट दोहराता है। मतलब ये जब भोजन ग्रहण करता है तो यहाँ से ये ऊपर की तरफ खिसक जाता है। मस्कुलर एक्शन की सहायता से जैसे ही ये माउथ अपरेटस को खोलेगा, माउथ पार्ट को ये खोलेगा, खोलने के बाद वो जो पत्ती हैं अंदर की तरफ आएंगी तो ये मसल्स की सहायता से उनको दबा लिया जाएगा, ठीक है। दबाने के बाद में ये जो, अ, यहाँ पर रेडुला है, इस रेडुला के ऊपर से इस तरीके से भोजन को निकाला जाता है, ठीक है। अब इस तरीके से जब ये भोजन ऊपर से गुजरेगा तो ये जो यहाँ पर इसका ओडेंटोफोर है, जो इसका दंत विन्यास है, उस दंत विन्यास की सहायता से क्या होता है कि इनको भोजन के छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए जाते हैं। अब ये जैसे मैंने बताया आपको ये किस रूप में मौजूद हैं, यहाँ अगर आप देखेंगे इनको अलग रूपों में तो इसका जो दंत विन्यास है वो किस तरीके से मौजूद रहता है। ये मीडियन जो मार्जिनल या मीडियन रेकिडियन के रूप में ये जाना जा रहा है, ये एकदम बीच में व्यवस्थित रहता है। फिर इसके साइड में इस तरीके से ये लेटरल व्यवस्थित रहते हैं, एक एक, और इनर मार्जिनल और आउटर मार्जिनल के रूप में यहाँ पर एक एक जोड़ी और मौजूद रहती है। और ये जो इसके जबड़े हैं ये आरीनुमा मौजूद हैं और इनका कार्य क्या है कि ये भोजन को छोटे टुकड़ों में काट देते हैं। इसका जो दंत विन्यास देखा जाएगा वो दो, एक, एक, एक और दो, इस तरीके से ये व्यवस्थित रहता है, जिसमें ये वाली जो संरचना है ये कहलाती है मीडियन रेकिडियन, और ये जो है दोनों एक एक साइड में ये लेटरल, और इनके नाम भी हैं। ये है इनर मार्जिनल, मतलब ये साइड में एकदम मौजूद होता है, मार्जिन की तरफ मौजूद होता है। और ये लास्ट वाला जो है इसको कहा जाता है आउटर मार्जिनल। ठीक है, तो ये इसका दंत विन्यास रहता है। तो हमने अभी पढ़ा कि इसकी एलिमेंट्री कैनाल किस तरीके से व्यवस्थित रहती है, और एलिमेंट्री कैनाल के अलावा इसमें Digestive ग्लैंड जो हैं वो इसोफेजियल ग्लैंड और हेपेटोपेंक्रियाज के रूप में यहाँ पर मौजूद है। दूसरी बात यह है कि इसके अंदर जो भोजन है वो पिस्टिया, वेलिसनेरिया या फिर जो गूदेदार प्लांट्स हैं उनकी लीव्स को ये भोजन के रूप में ग्रहण करता है। फीडिंग मैकेनिज्म जो है उसमें माउथ की सहायता से इसमें ब-, पत्तियों को पकड़ा जाता है और अंदर जो लिप होते हैं उन लिप की सहायता से ये भोजन को अंदर की तरफ खींचेगा, और खींचने में ये रिस्पॉन्सिबल हैं यहाँ पर मौजूद जो मीडियन डोर्सल, एंटीरियर डोर्सल, जो पोस्टीरियर डोर्सल, लेटरल जो मसल्स हैं वो मसल्स अपना रोल प्ले करती हैं। फिर जो भोजन अंदर की तरफ आ रहा है बक्कल गैंग्लियन यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल है जो कि सूचना दे देते हैं भोजन की कि ये प्रकृति कैसी है। और जैसे ही बक्कल मांस के अंदर की तरफ भोजन भेजा जाएगा, ये जो चेनसा एक्शन की सहायता से ये रेडुलर सेक है ये भोजन को छोटे टुकड़ों में तोड़ देगा, पत्तियों को छोटे-छोटे ब्रेकिंग कर देगा, ये ब्रेकिंग कर देगा ये। और ब्रेक करने के साथ ही यहाँ से जो इसोफेजियल ग्लैंड्स हैं जो कि इसोफेजियल पाउच के अंदर मौजूद हैं, ये Digestive एंजाइम को उसके अंदर मिक्स कर देती हैं। और जैसे ही Digestive एंजाइम यहाँ से मिक्स कर दिए जाते हैं, भोजन को इसोफेजियल नलिका की सहायता से स्टोमक के अंदर भेज दिया जाता है। और इसका जो स्टोमक है वो क्या करता है, कंप्लीट रूप से भोजन को डाइजेस्ट करवाता है। जैसे ही भोजन का डाइजेशन हो जाता है उसे क्या होता है, इस नलिका द्वारा जो कि ट्यूबुल शेप है, नलिकाकार ये जो संरचना है जिसको हम इंटेस्टाइन का नाम दे रखे हैं, ये जो इंटेस्टाइन है ये क्या करेगी, आगे चल करके इंटेस्टाइन कोइल का फॉर्मेशन करती है। और इसी इंटेस्टाइन कोइल की जो नेचर है वो कैसी होती है, एब्जॉर्बिंग नेचर होती है। और उस भोज्य पदार्थ जो कि जो कि यहाँ से ये ग्रहण किए हैं उसको ये क्या करती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। और जो अनडाइजेस्टेड मटेरियल रहता है उसको रेक्टम में डाल दिया जाता है। और इसकी रेक्टम जो है वो क्या करती है, एनस की सहायता से मेंटल कैविटी में जो भी अपशिष्ट होता है उसको ये छोड़ देती है, जिससे क्या होता है, लगातार फिर बाहर निकाल दिया जाता है। तो ये था एलिमेंट्री कैनाल और इसकी Digestive ग्लैंड का पार्ट। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम अगले टॉपिक की चर्चा करेंगे। Thank you.